नमस्कार दोस्तों दोस्तों is video में बताऊंगा कैसे TradingView में आप risk reward ratio सेट कर सकते हो। ओपन कर लेना है, लॉगिन करना है, उसके बाद यहाँ पर कोई भी एक स्टॉक के चार्ट पे आ जाना है जिस स्टॉक में आप risk reward सेट करना चाहते हो। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैंने रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का चार्ट ओपन कर लिया है और यहाँ पर आपको risk reward ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, तो सिंपली आपने अगर स्टॉक में सी बाई किया है या फिर पी बाई किया है उसके हिसाब से आपको करना है। सी ई बाई किया है मतलब स्टॉक ऊपर जाएगा, इसका मतलब आपने लॉन्ग किया है, और पी बाई किया है मतलब स्टॉक नीचे जाएगा ऐसा आप सोच रहे हो, मतलब आपने शॉर्ट किया है। तो उसके हिसाब से यहाँ पर ऐड पे आ जाना है और यहाँ पर आप लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन दोनों चीज़ें देख सकते हो। तो सिंपली आपको यहाँ पर आपने अगर सी बाई किया है, आपको अगर लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा तो सिंपली आपको यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन का जो ऑप्शन है यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जहाँ पर भी आपने इसको बाई किया है वहाँ पर इसका जो मिडिल लाइन है यहाँ पर आप देख सकते हो तीन लाइन दिखा रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हो तीन डॉट की तरफ, यहाँ पर थोड़ा सा ब्लैक मिडिल में है, ब्लू साइड में है जैसा दिखा रहा है। तो यहाँ पर जहाँ पर आपने बाई किया है यहाँ पर आप देख सकते हो मिडिल लाइन को मैंने उसके ऊपर लगा दिया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो जहाँ पर मेरा एंट्री है उस वहाँ पर आपको मिडिल लाइन लगाना है। नीचे आप देख सकते हो रेड दिखा रहा है, ठीक है, नीचे के साइड रेड दिखा रहा है, ऊपर के साइड थोड़ा सा ग्रीन दिखा रहा है। इसका मतलब नीचे है रिस्क और ऊपर है रिवार्ड, मतलब आप कितना रिस्क लेना चाहते हो आप यहाँ से आपके हिसाब से सेट कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे के जो डॉट है ये, इसको अगर आप लेके स्लाइड करोगे जहाँ पर रखना चाहोगे यहाँ पर वहाँ पर वो चला जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने इस कैंडल के नीचे इसको रख दिया और रिवार्ड को मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर खींच रहा हूँ और यहाँ पर इसको मैंने जो है ऊपर आ, मतलब एकदम डे हाई पे लगा दिया। अभी आप देख सकते हो risk reward यहाँ पर रेशियो दिखा रहा है four is to point eight one, मतलब पॉइंट एट वन मेरा रिस्क है, रिस्क है और रिवार्ड मेरा फोर है। तो ठीक है, यहाँ पर इसको मैंने इस तरीके से सेट किया है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप risk reward ratio सेट कर सकते हो, इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आपने शॉर्ट पोजीशन किया है तो भी मतलब सेम ही है, बस इसका थोड़ा सा उल्टा प्रोसेस होने वाला है, मतलब इसका जो रिवर्स प्रोसेस होगा वो शॉर्ट के लिए होगा, ठीक है।